Kacche Aloo ka nashta फ्रेंड्स, जिसे आप सुबह शाम नाश्ते में भी बना सकते हैं या तो व्रत हैं, व्रत में भी इसे बना सकते हैं। तो इस तरीके से इस नाश्ते को बना सकते हैं फ्रेंड्स, और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो हम वीडियो को शुरू करने चल रहे हैं। तो एक पैन रख दिए हैं, तीन चम्मच हम देसी घी डाल देंगे। देखिए, तीन चम्मच हम देसी घी डाल दिए हैं। तेल को, घी को गर्म होने देंगे। और देखिए, तीन हम मीडियम साइज़ की आलू को ग्रेट कर लिए हैं, एक हम हरी मिर्च डाल दिए हैं और हल्का सा रोस्ट कर लेंगे मिर्च को। तो हल्का सा रोस्ट कर लिए हैं। देखिए, तीन मीडियम साइज़ की आलू इसे हम मोटे ग्रेटर से ग्रेट किए हैं और इसे हम डाल दे रहे हैं पैन में और अच्छी तरीके से चला देंगे। देखिए, चला दे रहे हैं और ढक कर भी इसे हमें तीन से चार मिनट पका लेना है ताकि आलू हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और कुछ हद तक पक जाए। तो देखिए, हम ढक दे रहे हैं और ढक के हम आलू को पकने देंगे। देखिए, चला दिए हैं और ढक के पकाए हैं तीन से चार मिनट तक। आलू हमारा पहले से बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है और देखिए, देखने में भी कम लग रहा है। इस तरीके इस नाश्ते को आप झटपट बना सकते हैं और व्रत में भी इस रेसिपी को आप बना सकते हैं। तो देखिए, चला दे रहे हैं। हल्का कलर भी आलू का चेंज हुआ है। तो देखिए, पचास ग्राम तक हम देखिए मूंगफली को रोस्ट किए थे, उसे हम दरदरा पीसे हैं, उसे डाल दिए हैं दरदरा सा। देखिए, चला दे रहे हैं और थोड़ा सा मूंगफली हम वैसे साबुत डालेंगे। देखिए, पीस के भी डाले हैं, दरदरा कूटे हैं और साबुत भी डालेंगे। दोनों मूंगफली डालने से नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। इस तरीके से नाश्ते को बनाएं आप। ये देखिए, चला दे रहे हैं। नाश्ता बनने में बिल्कुल समय नहीं लगता है। आलू को थोड़ा सा पकना होता है, बस हो गया और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस नाश्ते को बनाने में। तो गोल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं आधा टीस्पून, जीरा डाल देंगे देखिए आधा टीस्पून, और नमक को डालेंगे स्वाद अकॉर्डिंग और चला दे रहे हैं अच्छी तरीके से। नाश्ता हमारा बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को आपसे रिक्वेस्ट है फॉलो करें। तो देखिए, चला दे रहे हैं और लास्ट में हरी धनिया को डाल दिए हैं और चला देंगे। नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया है। देखिए, चला दिए हैं।
आप देख पा रहे होंगे, तीन आलू थी, जब हम डाले हैं तो कितना ज़्यादा थी, अभी कम हो गई। तो मिलते हैं नई recipe, नई वीडियो में। Thanks, bye.